मासूम से चेहरे पर खिलखिलाती हसी, नन्धी नन्धी आँखों में बड़े सपने और एक पल में सब कुछ खर्म कुछ ऐसा ही हुआ यूपी के एटा में जहां एक स्कूल बस तीस बच्चों के लिए मौत का पैगाम लेकर आई सूता हुआ स्कूल मेनेजमेंट, लापर वहार ड्राइवर, सुस्त प्रशासन, हादिसे की वज़े बहुत सी हैं लेकिन रुलाने वाला सच यही है कि तीस घरों के चिराग बुच चुके हैं सबसे बड़ा सवाल है कि मौत के इस सफर के लिए क्योंने स्कूल मेनेजमेंट के खिलाफ हत्या का केस दर्च हो घर से स्कूल के लिए निकले थे, सबक सीखने के लिए निकले थे तालीम से तरक्की का ख्वाब देखा था, लेकिन अब वो कभी घर नहीं लोटेंगे और 30 से ज्यादा बच्चे घायल भी हुए हैं, सवाल ये है कि मासूम बच्चों की मौत के लिए जिम्मेदार कौन है वही फिरोजाबाद में भी स्कूली बस और ट्रैक्टर की टकर में 10 से ज्यादा बच्चे जखमी हो गए हैं हादसा जसराना इलाके के कटोरी गाउं के पास हुआ कल यूपी के संभल में एक ट्रक ने स्कूली बच्चों के टेंपो को टकर मार दी थी हादसे में 13 बच्चे बुरी तरीके से जखमी हो गए थे इससे पहले 16 जनवरी को मतुरा में बच्चों से भरी स्कूली बस पलट गई थी और 40 से ज्यादा बच्चों को चोटे आई थी यूपी के एटा में हुए दर्धनाक हादसे में बच्चों की मौत की तादात बढ़कर 30 हो गई है और मरने वालों की तादात और बढ़ सकती है 30 से ज़ादा बच्चे घायल हुए हैं और अली गंज एटा रोट पर आज सुभे ये हादसा हुआ GMSP समेट आलादिकारी मौकी पर मौजूद हैं और रेच से भरे एक ट्रक ने स्कूली बस को टक कर माढ़ दी कोहरे के चलते ये हादसा हुआ बस जेस विद्या निकेतन स्कूल की थी और बस में 50 से ज़ादा बच्चे सवार थे ठंड के चलते जिलापरशासन ने स्कूलों में 21 जनवरी तक छुट्टी का आदेश दिया था बावजुद इसके स्कूल खुला हुआ था हादसे के बाद डियेम ने स्कूल की मानिता रद करने के आदेश दे दिये हैं साथी डियेम ने जेस विद्या निकेतन स्कूल के मैनेजर के खिलाफ एफ आई आर दर्च करने के आदेश दिये हैं पियमोदी ग्रेमन्त्री राजनाथ सिंग, यूपी के सीम अखिलेश यादव, राजपाल रामनायक, कॉंग्रिस उपाद एक्ष राहूल गांधी ने एटा में हुई स्कूल बच्चों की मौत पर दुख जाहिर किया है तुएटा में दर्दनाक हादसे में 30 बच्चों की मौत हो गई, तो वहीं यूपी के ही फिरोजाबाद में स्कूली बस और ट्रैक्टर में टक्कर हुई हादसे में करीब 10 से ज़ादा बच्चे जखमी हुए हैं, साथ ही ट्रैक्टर पर सवार 6 लोगों को गंफीर चोटे आई हैं हादसा जसराना के कटोरी गाउं के पास हुआ ऑइसी पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ लखनों से पूर व आई-एस, S.P. सिंग साहब जोड़े हुए हैं बहुत-बहुत सुआगत है आपका S.P. सिंग साहब और साथी साथ इनेर ओनिफूर सामदर्द हमारे साथ जोड़े हुए हैं वेवेक्तिवारी हम चर्चा को आगे बढ़ाएंगे लेकिन सबसे पहले एक रिपॉर्ट देखते हैं घर नहीं लोटेगी वो अपने पापा से चांद तारे नहीं मांगेगी मा का लाडला भी कभी घर नहीं लोटेगा मा से ना जिद करेगा ना उसका आचल थामेगा मुन्नी कैसे लोटेगी मुन्ना कैसे घर आएगा वो तो हमेशा के लिए उस दुनिया में चले गए जहां से करने कोई लोटा ही नहीं यूपी के एटा में जिन्दगी का सबक सीखने के लिए बच्चे घर से स्कूल के लिए निकले थो लेकिन रास्ते में मौत मिल गई एटा के असदपूर गाओं के पास रेट से भरे एक ट्रक ने इसकूली बस को टकर मार दी बस में एल केजी से लेकर साथवी क्लास के बच्चे सवार थे आमने सामने की मौत की इस टकर में कई घरों के चिराग हमेशा के ले बुच गए दरजनों बच्चे हाथ से में घायल हुए है घायलों में कई बच्चों के हाल गंभीर बनी हुई है इलाज के लिए अलिगण और आगरा रिफर किया गया है देखे अभी तक हमारे पास गलती किसकी लापरवाही किसने बरती हिसाब लगाते रही जवाब मांगते रही लेकिन मौत के स्टकर में जिनका सब कुछ लुट गया घर के चिराग हमेशा के लिए बुच गये जिगर के टुकड़े जुदा हो गए उनके पास तो रोने के सिवा कुछ नहीं बचा है ट्रक के नीचे दबे अपने बच्चों के बेजान जिस्म देखकर माबा पर क्या बीती होगी उस दर्द को उस मातम को बया नहीं किया जा सकता स्कूली बस जेएस विद्या निकेतन स्कूल की थी बस में पचास से जाधा बच्चे सवार थे अली गंज एटा रोड पर कोहरे के चलते बालू से लेदे ट्रक की इसकूली बस से टक कर हो गई हादसा कोहरे के चलते हुआ सरदी के लिए स्कूलों में छुट्टी चल रही है लेकिन प्रशासन के आदेश की बावजूद जेयस विद्यानिकेतन खुला हुआ था हादसे के बाद स्कूल की मानिता रद कर दी गई है एटा में हुए दरदनाग हादसे पर प्रशासन एक्षन ले रहा है सरकारी डंडा चल रहा है लेकिन सवाल ये है कि क्यों बार-बार ऐसे हादसे होने के बावजूद सबक नहीं लिया जाता 24 घंटे पहले ही यूपी के संभल में एक ट्रक ने स्कूली बच्चों को ले जा रहे टेपों को टकर मारी थी 13 बच्चे बुरी तरह जख्मी होई थे 16 जनवरी को मतुरा में बच्चों से भरी स्कूल की बस पलट गई थी 40 से जादा बच्चों को चोट लगी थी बहरहाल एटा में जार जार रोते ये बदनसीब माबाप किस से जवाब मागी किस से पूछें कि स्कूल के गलती की सजा उनके बच्चों को क्यों मिली किसके गलती से उनके जिंदगी भर की कमाई उनके बच्चे हमेशा के लिए मौत की नीम सो गए एटा से विवेक पाथा के साथ ब्यूरो रिपोर्ट इंडिया 24-7 और इस दर्दनाख हाथसे को लेकर तमाम सवाल खड़े हो रही है जब सर्दियों में स्कूल बंद करने का आदेश दिया गया था तो इस स्कूल क्यों खुला था स्कूल मैनेजमेंट के खिलाब ठत्या का केस दर्ज क्यों ना हो और स्कूल प्रिंसिपल और मैनेजर को तुरंथ जेल क्यों ना भीजा जाए स्कूल बस को लेकर तमाम नियमों की धजियां क्यों उड़ाए गई और सवाल ये भी कि स्कूल बस के लिए अनुभवी ड्राइवर क्यों नहीं रखे गए और हमाई साथ चर्चा करने के लिए स्पी सिंग साहब जुड़े हुए है साती साथ हमारे समवाद दाता विवेक तिवारी बेमाई सा जुड़े हुए है विवेक सबसे पहले मैं आपके पास आना चाहूंगी लखनों में क्या हल चले है इस हाथ से को लेकर और कितनी एक्टिव सरकार दिख रही है इस वक्त सरकार के हाथ में बहुत कुछ नहीं है सरकार ने निर्देश दिये हैं मुख्यबंतरी ने कुछ डिरेक्शन दिया है मानता रद करने के लिए कहा है और बाकी सारी कारवाईयां हो रही है मुख्यमंतरी गवर्नर दोनों ने दुख प्रगट किया है इस पूरी घटना पर लेकिन सवाल इस बात का है कि ये जो कुछ हुआ वो क्यों हुआ उसका पता कैसे चलेगा देखिश online में सबसे बढ़ी बात ये है कि ये ठीक है सकूल बंध होने के आदेश थे और सकूल खोल दिया गया था लेकिन इससे भी बढ़ी बात ये है कि जो इसकूली वैन को या गाड़ियों को बसस कर चलाने वाले ड्राइवर होते हैं उनका क्या बैक ग्राउंड है उनका अन्भव क्या है वो किस तरह से गाड़ियां चलाते हैं किस तरह से स्कूली बच्चों को ठूस कर भरा जाता है और बेतर तीब गाड़ियां चलाई जाती हैं उसका निदान कोई ने निकलता लखनू में भी इस तरह के हाथ से होते रहे है और हमने देखा है कि जो स्कूली वैन या कैप को चलाने वाले ड्राइवर होते हैं वो किसी की नहीं सुनते हैं उनके महले चाहे जितने नियम कानून उनके फर्थोपे जाए जितने नहीं बन्दिशे लगाजाए लेकिन वो नहीं मानते हैं तो इस चीज़ पर जबतार लगाम नहीं लगा जाएगी जब तक अनभवी और अच्छी ड्रावी करने वारे बच्चों को ले जाने वाले अच्छी ड्रावर नहीं होंगे इस तरह के हाथ से होते रहेंगे बिल्कुल विवेक आप बने रहें मायर साथ में लोटूंगे आपके पास एसपी सिंग साहब जो सरीके से विवेक लगातर बता रहे हैं कि नियमों का पालन नहीं हो रहा है यह कहें कि जो गाइडलाइन्स जारी की गई है स्कूल बस के लिए वो फॉलो नहीं कर रहे हैं स्कूल देखे घटना हो गई है और सरकारें बोलेंगी अब सरकार यह बोलेंगी यह दंड दिया जाएगा हत्या का मुकर्मा दर्ज होगा यह सारी बात होंगी सरकार बोल देगी अब बोलने के बाद बात खतम हो जाएगी प्रदेश के अंदर कितनी घटना ऐसी हुई है उनको उन पर क्या किया गया यह नहीं देखी प्रदेश सरकार देखिए आपको मैं दो बिंदू यहां बताना चाहता हूँ एक तो यह है कि बाल संडेक्शन बाल बाला लिकारों की किंता कहा है इस प्रदेश के अंदर सुरक्षा की बात सबसे पहले आती है देखिए सुप्रिम कोड की चौदे बिंदू की गाइडलाइंस है जी स्कूली बसों के बारे में उन गाइडलाइंस के हिसाब से उनका पालन वो स्कूल बस या जो वेन हो कर रह पी ड्राइबर ऐसा हो ड्राइबर रखा जाएगा जिसको पांच वर्सका भारी वाहनों को चलाने का नवह हो गाड़ी के अंदर फस्टेट बॉक्स होगा फार एस्टिंग विसर होगा उसके अंदर छमताय से ज्यादा बच्चे नहीं बढ़ी जाएंगे आज आप स्कूल अभी बागों में देखना चाहिए उसको अपने बच्चन से पूंचना चाहिए और आकड़े भी बताते हैं कि सड़क हाथसों में जान गवाने वाले में यूपी नंबर वान ने होती है बिल्कु ठीक है रही है यूपी के अंदर इस मकट जो व्यवस्ता है अब तो चली चुनाब चल रहा है पांच-छे महीने से कोई जिला प्रसाशन से सुसप्त पड़ा हुआ है अब चुनाब में लग गए तो सामाने जो प्रसाशनी गतिवदियां हैं जो कारिय कलाप हैं वो सब बंद हो गए अभी तो जिला अधिकारी सब इंजार कर रहे हैं कि हमारा ट्रांसफर ओडर कब आएगा इस प्रसाशन ठप है बिलकुल AI-Ti-o की जिम्मेदारी है कि वो सब्सक्राइब परदेश की ये तो पुरे देश के अंदर निर्णे होना चाहिए प्रधान मंत्री ने इसमें संवेदना वैक्त की है, मुक्रमिंत्री भी कर रहे हैं, गवर्नर भी कर रहे हैं, ग्रेमिंत्री भी कर रहे हैं, लेकिन आगे क्या करेंगे सुरक्षा वैस्ता के लिए, वो कोई नहीं बोल रहा है, दुरगटना होती है, उसमें संवेदना वैक्त कर देंगे दुरगटना होगी उसमें दंडित करने की बात करेंगे लेकिन इस मेवस्ता में इन बच्चों की सुरक्षा के लिए स्कूल बसों को कैसे संचालन किया जाए सुप्रिम कोड की की चौदे सुत्रिय जो गाइडलाइन से उनको कैसे अनुपादन करा जाए यह कौन देखेगा यह राज्य सरकार करके दिखाए यह निर्देश चारी करें सारे प्रदरिश के अंदर सारे मेटिंग करें सारे मैनेजर की सारे प्रिंसिपल्स की जो इसकूल बसे चलाते हैं और उसका नंबर स्कूल का जो रंग है वो पीले रंगा होगा आगे पीछे दौना तरफ स्कूल का नाम लिखा जाएगा इसकूल बस लिखा जाएगा उस पर और रुकने के लिए देखिए सारी दुनिया के अंदर देखिए स्कूल बसीज में यॉरॉप वगरा में या अमेरि या सौफीट की दूरी बनाके रखेंगे यह भी नहीं लिखा होता है और जो सड़क हाद से लगाता सामने आ रहे हैं उस पर और संजीदगी दिखाने की भी जरूरत है एस्पी सिंग साहब आप बने रहे मैसाथ में लोटूंगे आपके पास तो यूपी बाल आयोग भी ए सड़क हादसे पर एटा के डियम से रिपोर्ट मांगी है जिला प्रशाशन से हमने ये रिपोर्ट मांगी है कि अगर उन्होंने स्कूलों को बंद करने का निरदेश दिया तो स्कूल बंद क्यों नहीं थे और स्कूल की मानिता रद्द करने के लिए हमने कहा है मानि मुख् तो आपको बता दे कि इस मामले पर रेपॉर्ट भी मांगी गई है एटा में सड़क हादिसा हुआ है जिसमें तीस बच्चों की मौत हो गई है अलाकि आखड़ा भी और भी बढ़ सकता है आपको बता दे कि हादिसे का कारण कोहरा बताया जा रहा है लेकिन साफ तो पर कह सकत हैं कि स्कूल प्रश्यासन की भी इसमें बड़ी लापरवाही है क्योंकि स्कूल बंद करने के आदेश दिये गए थे लेकिन उसके बावजूद भी स्कूल को क्यों खोला गया और एटा बस हादिसे में बड़ा खुलासा हुआ है इंडिया 24-7 की परताल में एक और खुलासा हुआ है स्कूल बस की राय पर लेकर चल रही थी और स्कूल में नियमों के मताबिक इंतिजाम भी नहीं थी साथ ही ये पता चला है कि कई स्कूली बसें बिना किसी पर्मिट के चलाई जा रही थी ये पता चला है कि बिना किसी अनुभव के ड्राइवर बस चला रहा था और सुप्रीम कोर्ट के गाइडलाइन्स के मताबिक कम से कम 5 साल का अनुभव उसे ड्राइविंग का होना चाह और यही वो बस आपको दिखा रहे हैं जो कि किराय पर चल रही थी और जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन्स हैं कि आनुभव होना चाहिए ड्राइविंग का उसके बावजूद यहां पर नियमो को तक रखकर स्कूल मैनेजमेंट जो है यह बस चलवा रहा था इसके लावाए स्कूल में नियमो के मताबिक इंतजाम भी नहीं थे साथ ही भी पता चला है कि कई स्कूली बस से बिना किसी परमिट के चलाई जा रही थी तो आपको बता दे कि तमाम नियम बनाए गए है स्कूल बसों के लिए लेकिन उसके बावजूद भी उन नियमों पर ध्यान नहीं दिया जा रहा है उनका पालन नहीं किया जा रहा है जिसके चलते लगाताथ इस तरीकी के हाद से सामने आ रहे हैं और हमारे समवाराता इस वक्त विवेक पाठक हमाय से जुड़े हुए है विवेक ये तमाम खुलासे और हुए है इस मामले में कि अनुभव नहीं था ड्राइविंग का बिना पर्मिट के स्कूल बस चुलाई जा रही थी क्या आप जेट है आपके पास अब इलकुल तरही कहा रहे हैं आप चुकि एक परताल किया वहाँ पर जाकर कि आकरकार इस बस के लावा कौन को जी बस है वहाँ पर स्कूल पर जो कि संचालेट की जा रहे हैं तो वहाँ पाया गया कि यह जो बसे थी वह कोई भी स्कूल की खुद की तौपटी नहीं थी वह अमोमन खुद ही जाके अपनी तरफ से इसके जो हर मंतली का जो पेमेंट होता था था बस ड्राइवर को दिया कर देते हैं यह इस स्कूल जो बस है वो सीधे खिराये पर लेकर ही सीधे चलाया जाता था था स्कूल जो प्रवंदन का कोई मॉनिटरिंग इस पर नहीं था हुआ है नौजवाल लड़का बताए जा रहा है जैसी में अब इस पर हो चुका है कि पूरी तरह से इसमें नियम कानुनों की अच्चिया उड़ाई जाती रही है और यह केवल आगरा का लिगड़ साथी साथ लेका है यहां भी इसी तरह पूरा कौकस चल रहा है जो कि बन्ति विवेक आप बंढ़रे हमाइसात में लौटनगे आपके पास और हमारे साथ हमारे गैस बी जोड़े हुए है एस पि शिण साभ जी हमारे साथ हमारा था विवेक बी जोड़े होए चले लगता है विवेक से मारा संपर्खनी हो पा रहा है तो आपको बता दे कि एटा में ये सड़क हादसा सामने आया है जहां स्कूली बस हादसे का शिकार हो गई और ऐसे में अब स्कूल की मानिता रद करने की बात सामने आ रही है डीम काफी अक्टिव नजर आ रही है और पियम मोधी ने हादसे पर दुख जताया है और कहाए कि एटा के दर्दनाख हादसे से दुखी हूँ बच्चों के निधन पर शोक पकट करता हूँ उधर ग्रे मंत्री राजनाथ सिंग ने भी ट्वीट कर डुक जताया है और उन्होंने ट्वीट किया है कि मेरी सम्वेदनाई उन परिबारों के साथ हैं जिन्होंने हादसे में अपने बच्चे कोई हैं घायलों की जल्द ठीक होने की प्रार्थना करता हूं